ठीक है दोस्तों, तो अब हम अभी तक NATIONAL INCOME और GDP के बारे में समझ चुके हैं। तो अब देखिए राष्ट्रीय आय की गणना की हम अब विधियों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, राष्ट्रीय आय की गणना की विधियां। तो ये तीन प्रकार की होती हैं, तीन विधियां हैं। उत्पाद विधि जिसे PRODUCT METHOD बोलते हैं, आय विधि जिसे इनकम मेथड बोलते हैं, और व्यय विधि जिसे एक्सपेंडिचर मेथड कहते हैं। ठीक है, अब हमारे भारतवर्ष में जो राष्ट्रीय आय की गणना है वह जो है वो दो शुरू की जो दो विधियां हैं, उत्पाद विधि PRODUCT METHOD और आय विधि इनकम मेथड, इनका यूज करके किया जाता है। व्यय विधि का उपयोग हम नहीं करते हैं। अन्य देश जो जिन देशों में अर्थव्यवस्था का स्वरूप जैसा जिस देश में है वो अपनी सुविधा के अनुसार इनमें से कोई एक या फिर एक से दो विधियों का उपयोग करता है अपनी राष्ट्रीय आय की गणना के लिए। ठीक है, व्यय विधि जो है वह हमारी अर्थव्यवस्था की जो भी संरचना बनी हुई है, मतलब जो भी टैक्सेशन सिस्टम है और नकदी का उपयोग वगैरह है आदि की समस्याओं के कारण हम इस विधि का उपयोग नहीं करते हैं। अब उत्पाद विधि और आय विधि का हम यूज कैसे करते हैं, तो अर्थव्यवस्था के जो तीन क्षेत्र हैं, प्राथमिक क्षेत्र कृषि क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र उद्योग क्षेत्र, और तृतीय क्षेत्र कौन सा है, सेवा क्षेत्र। ठीक है, तो प्राथमिक एवं द्वितीय क्षेत्र से संबंधित जो गणना है, GDP से संबंधित जो गणना है, वह हम उत्पाद विधि से निकालते हैं, उत्पाद विधि का उपयोग करते हैं। उत्पाद विधि क्या होती है अभी हम जानेंगे। और जो सेवा क्षेत्र होती है इससे संबंधित जो GDP की गणना है वह हम आय विधि से कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, और फिर इन्हें आपस में जोड़ दिया जाता है, टोटल GDP निकाल दिया जाता है। तो आय विधि क्या होती है, उत्पाद विधि हम पढ़ने वाले हैं, आय विधि इसके बाद पढ़ेंगे, और फिर जो आय विधि इसके बाद पढ़ेंगे, और उत्पाद विधि व्यय विधि भी हम देख लेंगे। तो आइए उत्पाद विधि को पढ़ते हैं। तो उत्पाद विधि कुछ नई विधि नहीं है, ये जो हम अभी तक पढ़ते आए हैं GDP के बारे में वही है। ठीक है, तो इसमें तो ये तो बहुत ईजी हो गया आप लोगों के लिए, समझ लीजिए। इसमें बस मैं भी थोड़ा सा GVA एक बार और बता दूंगा, GVA क्या होता है, क्योंकि अभी तक GVA के बारे में हमने चर्चा नहीं की है। तो आइए उत्पाद विधि, अब ये GVA जो है वो उत्पाद विधि का ही हिस्सा है। उत्पाद विधि के अंतर्गत पहला जो तरीका है, सभी अंतिम रूप से उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के अंतिम मौद्रिक मूल्य का योग। अभी तक हमने जो GDP के बारे में पढ़ा है, GDP का परिभाषा निकाल कर देख लीजिए क्या लिखा है हमने, कि किसी देश के लिए या किसी अर्थव्यवस्था में एक वित्तीय वर्ष या फिर एक साल के दौरान उस देश के निवासियों द्वारा या देश में स्थापित इकाइयों द्वारा उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य का योग ही क्या होता है, GDP होता है। मतलब अगर कोई देश है, उस देश में केवल दो ही सामान बिका एक साल भर में, एक बिका कपड़ा, एक बिका खाद और एक अंगूठी भी ले लेते हैं। ठीक है, तीन वस्तु बिकी और तीनों वस्तुओं का रेट कितना है, 100-100 रुपए। मौद्रिक मूल्य कौन सा, अंतिम मौद्रिक मूल्य। बाजार में, मार्केट में ये 100 रुपए का मिला, मार्केट में ये 100 रुपए का मिला, मार्केट में ये 100 रुपए का मिला। मान लेते हैं ये देश में सिर्फ 3 ही कंपनी है और इन्होंने एक ने खाद बनाया, एक ने कपड़ा बनाया, एक ने रोटी बना, क्या ये अंगूठी बनाई, ठीक है, और सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बिका और कुछ नहीं बिका। तो मैं जीडीपी जब कैलकुलेट करने जाऊंगा तो मेरी क्या आ जाएगी, उस साल की जीडीपी कितनी आ जाएगी, अंतिम मौद्रिक मूल्य, सभी वस्तुओं एवं सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य। तो ये 100 रुपये मेरा मार्केट प्राइस अंतिम मौद्रिक मूल्य, ये 100 रुपये मेरा अंतिम मौद्रिक मूल्य और प्लस ये 100 रुपये मेरा अंतिम मौद्रिक मूल्य, मेरा आ गया कितना जीडीपी, 300 रुपये इस साल के लिए। यदि इससे पहले तक, इस साल से पहले तक कुछ और जीडीपी रही होगी, मतलब 1000 रुपये रही होगी, 1000 रुपये जीडीपी रही होगी, और ये हमने एक्स्ट्रा उत्पादन किया है, जितना था ये हमने अलग से उत्पादन किया है, तो हमारी अब टोटल जीडीपी कितनी हो जाएगी, 1300 रुपये, ठीक है। तो अभी हमारी इस साल के लिए हमने कितना, 300 रुपये हमारी जीडीपी आई, अगर सिर्फ और सिर्फ इसी साल के बारे में सोचें, ठीक है, तो हमारी 300 रुपये जीडीपी आई हमने इस। अब GVA मेथड क्या होता है, तो GVA मेथड भी जीडीपी ही कैलकुलेट किया जाता है GVA मेथड से, लेकिन उसमें अंतर क्या आ जाता है कि जब हम जीडीपी कैलकुलेट कर रहे हैं इस तरीके से, तो हमें हर क्षेत्र का, मतलब एक कपड़ा उद्योग ले लेते हैं। अब जैसे एक कपड़ा है, उस कपड़े के मार्केट में आने पर 100 रुपए का ये कपड़ा मार्केट में, तो हमने क्या किया, जीडीपी के तहत 100 रुपए को जोड़ लिया और जीडीपी निकाल लिया। लेकिन मार्केट में आने से पहले तक इसमें किस किस उद्योग ने अपना क्या क्या योगदान दिया, इसकी जानकारी हमें इस मेथड से नहीं मिलती। मतलब इस कपड़े को बनाने में कौन कौन लगा होगा, सबसे पहले तो किसान, उसने पहले कपास उगाया होगा, कपास के बाद किसान के बाद उसने धागा बनाने वाले बुनकर क्षेत्र को बेच दिया होगा, ठीक है। उसके बाद इसने धागा को और आगे मिल को धागा बनाया रुई से और फिर मिल वालों को बेच दिया, है ना, मिल वालों को बेच दिया, और मिल वाले ने कपड़ा बनाया और किससे बेच दिया, व्यापारी को बेच दिया, व्यापारी को बेच दिया। तो इस प्रकार से यह चेन चलती आई है। तो किस क्षेत्र का कितना योगदान रहा उस 100 रुपए के कपड़े में, यह हमें नहीं पता चला। तो ये पता करने के लिए ही GVA मेथड का यूज़ किया जाता है, ताकि हमें सेक्टर स्पेसिफिक क्षेत्र के अनुसार क्षेत्र का क्या योगदान रहा जीडीपी में, है ना, वो हमें पता चल सके। मतलब एक सिर्फ कपड़े के बारे में लें तो कपड़े का जो उद्योग है उससे संबंधित जो हमारी जीडीपी निकली अभी, तो उसमें हर एक क्षेत्र का कितना कितना योगदान रहा, उसके मूल्यवर्धन में क्या योगदान रहा, उसे हम GVA मेथड से निकालते हैं। अब उसे समझते हैं थोड़ा सा। मान लीजिए किसान है, किसान ने कपास बोया और कपास उसने 100 रुपए में दे दिया किसे, बुनकर धागा बनाने वाले को, ठीक है, धागा बनाने वाले को। अब इसने 100 रुपए में दिया इसे, अब इसने धागा बना लिया, उस कपास को धागा बनाया और उसके मूल्य में वृद्धि कर दी और उसे 150 रुपए में किसे बेच दिया, मिल को।
ठीक है, 150 रुपए में बेच दिया। अब 50 रुपए का मूल्यवर्धन कर दिया, इस 100 रुपए की रुई में उसने 50 रुपए का, अब वही 100 रुपए का रुई है लेकिन अब वो 150 रुपए का हो गया, उसके मूल्य में वृद्धि हो गई। लेकिन क्यों हुई? क्योंकि उसके ऊपर इसने काम किया है, है ना, उसका मूल्य वृद्धि कर दिया। अब इसने भी वैल्यू एडिशन, मूल्य वृद्धि मतलब वैल्यू एडिशन, मिल वाले ने उस धागे को कपड़ा बना दिया बुन करके और उसके मूल्य में वृद्धि कर दिया, कपड़ा बनाया और इसने उसे कितने में बेच दिया, आगे इसे 300 रुपए में बेच दिया। किसे? व्यापारी को, व्यापारी को बेच दिया। अब व्यापारी को इसने 300, मतलब इस 150 रुपए की सामान को मिल वाले ने उसका मूल्यवर्धन कर दिया, उसके वैल्यू में एडिशन कर दिया, और 150 रुपए का जो रुई था वो रुई ही है, वो 100 रुपए का रुई है जो अब 150 का हो गया, और वही रुई ही है अभी भी जो अब 300 रुपए का हो गया है, लेकिन अलग अलग रूपों में। अब यही व्यापारी जो है उसमें सितारे लगाता है, उसकी पैकेजिंग करता है और अच्छे से अपनी मॉल की दुकान में सजा देता है और उसे वो 500 रुपये में बेच देता है, 500 रुपये में बेच देता है। ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ पर अब इसे समझिए, अब जो परिभाषा है उसे पढ़ते हैं। तो GVA क्या होता है? उत्पादन प्रक्रिया में मूल्यवर्धन के प्रत्येक चरण में जितना मूल्यवर्धन होता है केवल उसे जोड़ लिया जाता है। ठीक है, मतलब क्या बोल रहा है, उत्पादन प्रक्रिया, किसका उत्पादन हो रहा है? शर्ट का, फाइनल जो प्रोडक्ट है शर्ट का उत्पादन, उस उत्पादन प्रक्रिया में मूल्यवर्धन के प्रत्येक चरण में, तो पहले तो आप रुई का 100 रुपये लिख लो। ठीक है, अब जीडीपी की बात कर रहे हैं ना, वो जीडीपी निकालना है हमको, जीडीपी, लेकिन GVA मेथड से। तो लेकिन GVA मेथड क्या बोल रहा है कि उत्पादन प्रक्रिया में मूल्यवर्धन के प्रत्येक चरण में 100 के बाद जितना भी प्रक्रिया है उधर, ये तो रुई का है, उसके बाद उधर जो है वो मूल्यवर्धन के चरण है, ये पहला मूल्यवर्धन चरण है। जब अब धागा वाला है उसने खरीदा 100 रुपए में और 150 रुपए का बेचा, तो इसने उसके रूप उसमें कितना का वैल्यू एडिशन कर दिया, 50 रुपए बढ़ा दिया, उसके वैल्यू एडिशन 1, प्रथम चरण वैल्यू एडिशन मूल्यवर्धन कितना किया, 50 रुपए का। मिल वाले ने 150 रुपए का सामान लेकर के उसकी वैल्यू में एडिशन कर दिया कितना, क्योंकि 150 रुपए में लिया और 300 रुपए में बेच रहा है, तो कितने का मूल्यवर्धन कर दिया, 150 रुपए का। तो दूसरा हो जाएगा 150 रुपए और इसमें वैल्यू एडिशन 2। ठीक है, दूसरे चरण में। और तीसरा चरण क्या आ जाएगा, ये व्यापारी ने 300 रुपए के सामान में उसमें वैल्यू एडिशन किया और वैल्यू एडिशन 3 कितना आ गया, 200 रुपए। ठीक है, तो इस प्रकार हमने देखा कि मूल्यवर्धन के प्रत्येक चरण में जितना मूल्यवर्धन होता है उसे हम जोड़ लेते हैं। अब मूल्यवर्धन के तीनों चरण को जोड़ लीजिए, value addition A plus value addition 2, value addition 3, इन तीनों चरणों का हमने केवल वैल्यू एडिशन जोड़ा है। यहां पर हम ऐसा नहीं करेंगे, यहां पर हम जीडीपी बराबर सीधा इसको ऐसा नहीं जोड़ देंगे, 100 रुपए प्लस 150 रुपए प्लस 300 रुपए प्लस 500 रुपए, ऐसा नहीं निकालेंगे, क्योंकि असल में अगर सिर्फ इसे देखा जाए तो हमारा बाजार में उपस्थित वस्तु का अंतिम मौद्रिक मूल्य कितना है, 500 रुपए, ये 500 रुपए का है। अब उस देश में अगर एक ही शर्ट बिका साल भर में और एक ही उत्पादन इकाई और कुछ भी नहीं है, तो उसकी जीडीपी कितनी, 500 रुपए होगी।
तो यहाँ पर भी हमें 500 रुपये मिलना चाहिए। GVA मेथड से भी, कोई भी मेथड यूज़ करो आपको जीडीपी उतनी मिलेगी। तो जीडीपी अगर इस तरह से कैलकुलेट कर देंगे तो यहाँ पर तो हमें 1100 के आसपास मिल जाएगा, 1050 के आसपास, है ना, 5 3 8 9 10 और 50, 1050 मिल जाएगा। तो 1050 तो गलत हो गया, ये तो जीडीपी नहीं है, तो ये जीडीपी इससे गलत आएगा। तो ये GVA मेथड क्या बोलता है, आपने पहले ये जो प्रोडक्ट है उसका रेट, उसके बाद मूल्यवर्धन के प्रत्येक चरण में जितना मूल्यवर्धन हुआ है, मूल्यवर्धन कितना हुआ, सिर्फ 50 रुपए का मूल्यवर्धन हुआ। दूसरे चरण, दूसरा मूल्यवर्धन का जो चरण उसमें कितना मूल्यवर्धन हुआ, केवल 150 रुपए का, और तीसरे में केवल 200 रुपए का मूल्यवर्धन। तो अब मूल्यवर्धन को जोड़ते जाओ, 100 रुपए प्लस मूल्यवर्धन 50 प्लस 150 प्लस कितना है 200। तो यहां पर आप जब जोड़ेंगे तो फिर से आपको जीडीपी मिल जाएगा 100। अब ये 200 और 200, तो 200 200 400 और 500, तो 500 रुपये जीडीपी, यही सही जीडीपी है। क्योंकि उधर से भी हमने जब अंतिम मौद्रिक मूल्य, सिर्फ अंतिम मौद्रिक मूल्य के हिसाब से जोड़ा तो भी हमको 500 रुपये मिल रहा था, मतलब इससे 500 रुपये मिल रहा था, इससे भी 500 मिलना चाहिए। वो मिलेगा कैसे, इस प्रकार से। अब सर इतना तामझाम करने का क्या जरूरत है, इसलिए कि अब देखिए हमें, अब इसे देखिए, ये जो किसान है यह प्राथमिक क्षेत्र का व्यक्ति है, प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित अर्थव्यवस्था की जो प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय क्षेत्र है, मतलब कृषि क्षेत्र से संबंधित है, और ये धागा बनाने वाला है यह द्वितीय क्षेत्र से संबंधित है, उद्योग कर रहा है वो, और यह भी द्वितीय क्षेत्र से संबंधित है, मिल वाला, तो ये दोनों तो द्वितीय क्षेत्र से संबंधित हो गए। और तृतीय क्षेत्र से संबंधित व्यापारी है, है ना, व्यापारी तृतीय क्षेत्र से संबंधित है। तो अब मुझे क्या पता चल रहा है इससे कि ये जो देखो सेक्टरल इंफॉर्मेशन मिल रहा है मुझे, सेक्टर वाइज मुझे जीडीपी के बारे में, जीडीपी 500 रुपए की जीडीपी होने के पीछे मेरे जो देश है उसमें अलग अलग क्षेत्रों का कितना कितना योगदान रहा, ये जानकारी मिल रही मुझे, और ये जानकारी बहुत महत्वपूर्ण होती है, इसीलिए हम GVA मेथड का भी यूज़ करते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि भाई इस 500 रुपये की शर्ट में 100 रुपये तो कृषि क्षेत्र ने उत्पादित किया तो 100 रुपये का सामान, उसके बाद द्वितीय क्षेत्र जो है मेरा उद्योग क्षेत्र, उसमें भी द्वितीय क्षेत्र का कुल योगदान कितना है उसके मूल्यवर्धन में 200 रुपये, 50 रुपये इसका, 150 रुपये इसका, तो ये दोनों टोटल द्वितीय क्षेत्र का योगदान है 200 रुपये का। उसमें भी जो द्वितीय क्षेत्र में धागा बनाने वाला उद्योग है उसका 50 रुपये का योगदान है, और जो मिल उद्योग है उसका 150 रुपये का योगदान है। उसके बाद तृतीय क्षेत्र जो है, टर्शरी क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, उस सेवा क्षेत्र का उसका जीडीपी में मेरा योगदान कितना है 200 रुपये का। तो इस प्रकार से हम GVA मेथड से ये सभी जानकारी हमें मिलती है करके हम GVA मेथड का भी यूज़ करते हैं, और कैसे करते हैं हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। प्रत्येक चरण में वैल्यू एडिशन को जोड़ दिया जाता है माध्यमिक वस्तु, ऐसा क्यों किया जाता है आगे लिखा है, ऐसा माध्यमिक वस्तु के मूल्य की दोहरी गणना करने रोकने के लिए किया जाता है। माध्यमिक वस्तु क्या है, यही 100 रुपये का जो सामान है ये 100 रुपये, अब जो अगला 150 रुपये है, अगर मैं यहाँ पर 50 की बजाय 150 लिख देता है ना, 100 जोड़ा, उसके बाद 50 धागे वाले ने 150 रुपये में बेचा तो मैं यहाँ पर 150 लिख देता, तो उस 150 में 100 रुपये तो ये खुद ही है, तो उसको मैं फिर से 100 रुपये क्यों लूँ? फिर अगली बार जब मैं यहाँ पर मैंने 150 लिखा है, अगर मैं यहाँ पर 300 लिख देता तो उस 300 रुपये में तो पिछले का 150 तो पहले ही जुड़ा हुआ है। तो ये जो माध्यमिक वस्तु का रेट है उसे हटाने के लिए हम मूल्यवर्धन के प्रत्येक चरण में केवल मूल्यवर्धन को जोड़ते हैं, बस इतना ही है। तो I hope कि आप लोग को ये समझ आ गया होगा उत्पाद विधि, ठीक है, दोनों तरीके समझ आ गए। अब उसमें क्या नहीं जोड़ा जाता ये भी है, कुछ पॉइंट्स हैं। मतलब जब जी इस प्रकार जब हम दोनों विधियों का यूज़ कर रहे होते हैं, है ना, तब इसमें हम कुछ कुछ चीज़ों को जीडीपी में नहीं जोड़ते। क्या क्या चीज़ें नहीं जोड़ते? पुरानी वस्तु की बिक्री, पुरानी वस्तु की बिक्री से जो धन प्राप्त होता है उस धन को, जो धन उत्पादित होता है उस धन को हम जीडीपी में कैलकुलेट नहीं करते। क्यों? क्योंकि पुरानी वस्तु जो है, मान लीजिए मैंने पिछले साल जो गाड़ी खरीदी थी, तो जब पिछले साल का गाड़ी है, मैंने पिछले साल बाई किया था, तो नई गाड़ी, तो उसका उस साल के पिछले साल के जीडीपी में वो कैलकुलेट हो गया है ना। अब इस साल के जीडीपी में थोड़ी ना कैलकुलेट करेंगे, वो इस साल थोड़ी ना उत्पादित हुआ है, वो पिछले साल उत्पादित हुआ है। पिछले साल जो उसका अंतिम मौद्रिक मूल्य था मैंने उस पर खरीद लिया, उसकी जीडीपी में कल पिछले साल की जीडीपी में उसकी गणना हो चुकी है। तो यहाँ पर हम मूल्यवर्धन पूंजी वस्तु पुरानी वस्तु की बिक्री में हम इसे नहीं जोड़ेंगे। दूसरा, माध्यमिक वस्तु का मूल्य, माध्यमिक वस्तु का मूल्य नहीं जोड़ेंगे, वही जो हमने यहाँ पर डिस्कस किया भाई, यहाँ पर 50 बस जोड़ेंगे, सिर्फ केवल मूल्यवर्धन जोड़ेंगे। यहाँ पर केवल 150, केवल मूल्यवर्धन, 300 नहीं लिखा है हमने, यहाँ पर 150 नहीं लिखा है हमने, है ना। तो माध्यमिक वस्तु का मूल्य नहीं जोड़ेंगे। उसके बाद पहले मेथड में भी आप देखेंगे कि जो कपड़ा बनते हुए आया, कपड़ा बनकर के जो मार्केट में आया, हमने सिर्फ मार्केट मूल्य जोड़ा 500 रुपये, वो ये वाले मेथड से, है ना। उसमें हमने और जो बीच के चरण में जो इसे बनाते हुए आए होंगे तो वहां पर हमने किसी चीज को तो नहीं जोड़ा है। माध्यमिक वस्तु जो है उनका हमने माध्यमिक मूल्य नहीं जोड़ा माध्यमिक वस्तुओं का। तो यही वो कह रहा है कि हमको सिर्फ अंतिम जो, या तो हम प्राथमिक जो वस्तु है, जो प्रथम वस्तु है उसके साथ मूल्यवर्धन जितना हुआ है केवल उसे जोड़ेंगे, उसमें भी हमने माध्यमिक वस्तुओं के मूल्य को नहीं जोड़ा है। और जीडीपी मेथड, ये तो GVA मेथड और जीडीपी मेथड जो ये वाला जो मेथड है, सीधा जो अंतिम मौद्रिक मूल्य जोड़ा जाता है उसमें भी हम सीधा अंतिम मौद्रिक मूल्य को जोड़ते हैं, बस पीछे क्या वो कितना रुई कैसे कपास बना, कितना मिल गया, मिल का क्या हिसाब, वो सब तो हमने जोड़ ही नहीं रहे। हम सीधा कपास के शर्ट जो बना हुआ है लास्ट में उस शर्ट की अंतिम मौद्रिक मूल्य जोड़ा, तो माध्यमिक वस्तु को हम नहीं जोड़ते। स्व उपभोग हेतु वस्तुओं एवं सेवाओं को जो उत्पादन किया जाता है उसे भी नहीं जोड़ा जाता है। मतलब यदि मैं अपने घर में ही बगीचा मैंने बनाया है और उसमें मैं उगाकर खुद सब्जियां उगा रहा हूं और उसे हम घर वाली खा रहे हैं, मैं उसमें से एक छोटा सा मिर्च भी बाहर जाकर के बाजार में नहीं बेच रहा हूं, मतलब मेरे द्वारा उत्पादित कोई भी वस्तु मैं बाजार में अर्थव्यवस्था में नहीं डाल रहा हूं, मैं खुद ही खा जा रहा हूं, खुद ही उसे खत्म कर ले रहा हूं, खुद ही स्व उपभोग कर ले रहा हूं, तो उसका भी हम उसकी जो गणना होती है। अब मान लीजिए मैंने 1 किलो आलू उगा लिया अपने गार्डन में, 1 किलो आलू की कीमत बाहर कितनी है मार्केट में, मान लीजिए 50 रुपये है, है ना, तो 50 रुपये क्या जुड़ना चाहिए? नहीं जुड़ेगा। क्यों? क्योंकि मैंने उसे बाजार में जाने ही नहीं दिया, मैंने अर्थव्यवस्था में जाने ही नहीं दिया, मैंने खुद ही उगाया, खुद ही खा लिया।
ठीक है, भले वो 50 रुपए का आलू था। तो ये स्व उपभोग हेतु उत्पादित वस्तु और साथ ही सेवा भी, ऐसी कोई सेवाएं हैं जो हम खुद ही स्व उपभोग कर रहे हैं, जैसे अगर मैं टीचिंग कर रहा हूँ, मैं अपने घर वालों को ही बस पढ़ा रहा हूँ, बाहर किसी को नहीं पढ़ा रहा हूँ, किसी से पैसे नहीं ले रहा हूँ, तो वो उसका जो मौद्रिक मूल्य बाजार में चल रहा है उसे भी हम नहीं जोड़ेंगे। स्व उपभोग हेतु जो वस्तु एवं सेवाएं हैं उनका मूल्य नहीं जोड़ेंगे। पिछले वित्तीय वर्ष के जमा स्टॉक में मूल्य वृद्धि हो जाने पर भी उसे नहीं जोड़ेंगे। मान लीजिए पिछले वर्ष की जीडीपी में हमने दाल है, दाल का हमने जोड़ लिया पैसा, कितना 100 रुपये का स्टॉक बचा हुआ है, अब वो दूसरे साल लग गया तो दूसरे साल में इसकी कीमत 500 रुपये हो गई 1 किलो दाल की, है ना, तो 500 रुपये, तो इस साल ये पिछले साल का स्टॉक है ना, तो इस साल की जीडीपी में ये पिछले साल का 100 किलो मतलब ये 100 रुपये का दाल बचा है बोल के उसमें जोड़ना नहीं है, वो पिछले साल का स्टॉक बचा वो ठीक है, बचा हो गया, उसका हो गया गणना, अब उसे हम नहीं जोड़ेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब यही है, पिछले वित्तीय वर्ष के जमा स्टॉक में मूल्य वृद्धि हो जाने से उस मूल्य वृद्धि का हम जीडीपी में कैलकुलेशन नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने ये पढ़ लिया है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं आय विधि। आय विधि क्या है इस बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब हम नेक्स्ट मेथड पर चलते हैं, आय विधि, ठीक है। आय विधि का उपयोग क्या कहाँ किया जाता है? हमारे सेवा क्षेत्र से संबंधित जो तृतीय क्षेत्र है उससे संबंधित जो है वो आय जीडीपी की गणना में किया जाता है इसका यूज़। तो ये क्या होता है? तो उत्पादन के प्रत्येक साधनों को उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग देने के लिए जो एवजी या आय या पुरस्कार या मूल्य दिया जाता है उन्हें एक साथ जोड़कर जीडीपी की गणना की जाती है, ठीक है। ये क्या होता है एक बार फिर से देख लेते हैं। मतलब मान लीजिए वो हमने कपड़े की बात की थी, कपड़ा नहीं, यहाँ पर <clears throat> देखिए ये सिर्फ सेवा क्षेत्र से संबंधित है, ये ध्यान में रखिए। अभी जो मैं समझाऊंगा वह सेवा क्षेत्र का उदाहरण नहीं है, कपड़े का उदाहरण दे रहा हूँ मैं अभी, लेकिन ये कपड़े के उदाहरण से सेवा क्षेत्र से संबंधित नहीं है। सेवा मतलब हमारे ये सभी क्षेत्रों के लिए यूज़ किया जा सकता है। आय विधि जो है सभी तीनों क्षेत्रों, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, तीनों क्षेत्र के लिए यूज़ किया जा सकता है इस विधि का। लेकिन हमारे देश में, विशेषकर हमारे देश में सिर्फ सेवा क्षेत्र के लिए आय विधि का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं करना। अभी मैं जो उदाहरण देने जा रहा हूँ वह सेवा क्षेत्र का उदाहरण नहीं है, यह एक सामान्य क्षेत्र, एक कपड़े का उदाहरण दूंगा जो कि सभी क्षेत्र इसमें इन्वॉल्व है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं करना है। उदाहरण इसलिए दे रहा हूँ ताकि आपको ये समझ आए कि यह है क्या आय विधि, परिभाषा को समझाने के लिए। तो जैसे एक कपड़ा है, अब इस कपड़े के उत्पादन में क्या बोल रहा है पहला, उत्पादन के प्रत्येक साधनों को, इसके उत्पादन में क्या क्या साधन लगा होगा, तो हमने पढ़ा है पहली जो मैंने मेरी सबसे पहली क्लास ली थी उसमें बताया था कि उत्पादन के कितने साधन, 5 साधन मैंने बताए थे। कौन कौन सा, श्रम, पूंजी और श्रम, पूंजी, उसके बाद भूमि और उद्यम या साहस।
और एक बताया था संगठन। तो संगठन या श्रम एक ही है बोल सकते हैं आप। जैसे यदि मजदूर वर्ग जो है, जिन्हें हम रोजी देते हैं, मजदूरी देते हैं, है ना, पर डे वो प्रतिदिन कार्य करते हैं, प्रतिदिन अपना मजदूरी ले जाते हैं, वो श्रम आ जाए, श्रम के तहत उन्हें कहा जाता है। और संगठन मतलब जो सैलरी पेड, जो वेतन भोगी जो कर्मचारी होते हैं, कर्मचारी बोलना चाहिए। जैसे ये इन्हें मजदूर बोल सकते हैं, इन्हें हम कर्मचारी बोल सकते हैं। कर्मचारियों को वेतन दिया जाता है और मजदूरी जो है वो वेजेस जो होती है वो श्रम क्षेत्र को दिया जाता है। तो यदि हम इन्हें एक भी मान लें, यहाँ पर श्रम, पूंजी, भूमि और उद्यम मतलब साहस, एंटरप्रेन्योरशिप। तो लेबर, कैपिटल, लैंड और एंटरप्रेन्योर, तो इन तीन, ये चारों लगेंगे, है ना, ये चारों इसमें लगे। इसको बनाने में कहीं ना कहीं, इसको कपड़े को बनाने में श्रम लगेगा, पूंजी लगेगी, कोई तो पूंजी लगाएगा, कोई तो फैक्ट्री डालेगा, कोई तो अपना पैसा फंसाएगा। भूमि लगेगी, कहीं तो वो लोग भूमि किराए से लेंगे या खुद की होगी, उस पर पैसा देंगे उसके लिए, या तो किराया देंगे, लीज पटाएंगे, या तो उसके लिए पैसा जो लिए होंगे उस पर ब्याज पटाएंगे, या उसका जो भी इंस्टॉलमेंट पटाएंगे। और उद्यम, एंटरप्रेन्योर, जो उस पर साहस कर रहा है, उद्यम कर रहा है, है ना। तो ये चारों चीज़ मिल करके इस कपड़े को बनाते हैं। अब ये कपड़ा जितने में बिका, 500 रुपये में बिका मान लीजिए, ये 500 रुपये में मार्केट में बिक गया। तो इस 500 रुपये में, अब आगे पढ़िए, उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग देने के लिए इन्होंने चारों ने सहयोग दिया कपड़े के उत्पादन में, जो एवजी या आय या पुरस्कार दिया जाता है उन्हें एक साथ जोड़कर जीडीपी कहा जाता है। तो मान लीजिए इस 500 रुपये में ये बिका तो 100 रुपये श्रम में खर्च हो गया, 100 रुपये श्रम में लगा होगा, पूंजी जो है कैपिटल जो लगा था 100 रुपये लगा था, ठीक है। उसके बाद भूमि में भी 100 रुपये लगा, और बाकी बचा कितना, 200 रुपये उद्यम करने वाले ने ले लिया, मतलब 200 रुपये इसका लाभ। श्रम को हम देते हैं मजदूरी, पूंजी का मिलता है लाभ, और भूमि का मिलता है लगान या किराया, है ना, भूमि का रेंट, और उद्यम का लाभ, उद्यम करने वाले को लाभ। तो 100-100 रुपये इन्हें मिला और 200 रुपये किसे मिला, उद्यम करने वाले को। तो इस प्रकार से कुल ये 500 रुपये इनमें बढ़ गया। तो इस प्रकार से भी हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं। मतलब आप इन प्रत्येक साधनों को जो उन्हें एवजी मिली है, जो उन्हें आय मिली है इसके उत्पादन में, उन्हें आप जोड़ लीजिए। श्रम को 100 रुपये मिला, पूंजी को 100 रुपये मिला, भूमि को 100 रुपये मिला और उद्यम को 200 रुपये मिला। कुल मिलाकर मेरी जीडीपी कितनी हो गई, 500 रुपये हो गई। यही होता है आय विधि। तो अब I hope कि आपको ये जो है परिभाषा समझ आ गई होगी। उत्पादन के प्रत्येक साधनों को उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग देने के लिए जो एवजी या आय या पुरस्कार या मूल्य दिया जाता है उन्हें एक साथ जोड़ करके जीडीपी की गणना की जाती है। अब इसमें क्या क्या जुड़ता है तो थोड़ा सा और अंदर जा करके, जैसे नकद मजदूरी, वेतन भुगतान, सामाजिक सुरक्षा में नियोजकों का योगदान, जो कंपनी होती है, है ना, नियोजक जो होते हैं वो क्या करते हैं, मजदूरों को जो पीएफ जो दिया जाता है तो पीएफ में मजदूर के वेतन से कुछ हिस्सा कटता है और उतना ही हिस्सा क्या करता है जो नियोजक होगा, कंपनी का मालिक होगा, वो भी उतना ही डालता है, तो वह भी इसमें कैलकुलेट होगा। सामाजिक सुरक्षा में नियोजकों का योगदान, है ना, क्योंकि वो अल्टीमेटली वो देगा कहाँ से, आखिर वो जो सामान बिकेगा उसी से जो प्रॉफिट आएगा उसी में से ही वो देगा। एवं सेवानिवृत्ति पर पेंशन, और सेवानिवृत्ति जब पेंशन मिलता है जो सेवानिवृत्ति के बाद, वो भी इसमें जुड़ेगी। और ब्याज, जो ब्याज लाभ होगा, जैसे वो भूमि वाले को, पूंजी लगाने वाले को ब्याज लाभ मिलता है, लगान भूमि वाले को, और अवितरित लाभ जो उद्यम करते हैं उन्हें जो लाभ मिलता है वो, तो ये सभी जुड़ते हैं किसमें, इनके अंतर्गत। जो हम यहाँ पर जो आय एवजी पुरस्कार ये सब बोल रहे थे उनका मतलब यही सभी है, ठीक है। अब क्या नहीं जोड़ा जाएगा, तो क्या नहीं जुड़ेगा, हस्तांतरित आय नहीं जुड़ेगी। हस्तांतरित आय मतलब मैंने हस्तांतरित आय के बारे में बताया था, ऐसी आय जो एक पक्षीय हो, मतलब जिसे आपने दे दिया और उसके बदले में आपको कुछ नहीं मिला। मतलब यदि हम किसी दुकानदार को 100 रुपये देंगे तो 100 रुपये का सामान लेते हैं ना वापस, तो ये अर्थव्यवस्था का लेन देन चलता है बराबर, जितना मैंने दिया उतना मैंने लिया, उसके बदले भले दूसरी चीज़ ली। लेकिन एक पक्षीय हस्तांतरण, हस्तांतरित आय मतलब जिसने आपने सिर्फ 100 रुपये दिया, आपने उससे कुछ लिया नहीं, दे दिया बस, लिया कुछ नहीं, उसे हम बोलते हैं हस्तांतरित आय। तो ऐसी जो आय होगी, उसका उदाहरण क्या है, वृद्धावस्था पेंशन। जब वृद्धावस्था हो जाते हैं उन्हें हम पेंशन देते हैं। यहाँ पर छत्तीसगढ़ में भी वृद्धावस्था पेंशन योजनाएं चल रही हैं, उसके बारे में भी हम सभी योजनाओं को जब पढ़ेंगे तब हम पढ़ेंगे। तो वृद्धावस्था जो पेंशन है वह एक हस्तांतरित आय का उदाहरण है। अब यहाँ पर जो पेंशन है और ये जो पेंशन है इसमें अंतर है। सेवानिवृत्ति के बाद जो पेंशन मिल रहा है वह उसके द्वारा किए गए कार्य के एवज में उसे दिया जा रहा है। यह पहले से निर्धारित था कि आप काम करेंगे हम आपको पेंशन देंगे, तो ये जो पेंशन मिल रहा है उसके काम के बदले मिल रहा है, ठीक है। उसने जो काम कर लिया, अब नियम के तहत उसे अब दिया जा रहा है वो पेंशन समय के बाद, निवृत्ति के बाद। लेकिन ये इस पर तो कोई किसी प्रकार का करार नहीं हुआ था पहले, आपने तो कुछ काम नहीं किया, वृद्धावस्था होने के बाद ये जो पेंशन मिल रही है ये तो अलग से सरकार आपको दे रही है, है ना। तो वृद्धावस्था पेंशन हस्तांतरित आय का उदाहरण है। हस्तांतरित आय को नहीं जोड़ा जाता है आय उत्पाद विधि में जीडीपी निकालने के लिए। और बेरोजगारी भत्ता, यह भी हस्तांतरित आय है। बेरोजगारी भत्ता जो बेरोजगार है उसको मिल रहा है, उसके बदले उनसे कुछ काम तो लिया नहीं जा रहा है। छात्रवृत्तियां भी जो होती है यह भी इसका उदाहरण है, ठीक है, स्कॉलरशिप्स। उसके बाद ये अनएम्प्लॉयमेंट जो सब भत्ता देते हैं वो। उसके बाद जो गैर कानूनी कार्य जैसे हवाला वगैरह से पैसे की उगाही कर रहे हैं, है ना, हवाला का कार्य है उससे भी लोग पैसा कमा रहे हैं, या गैर कानूनी सट्टा कर रहे हैं, सट्टा खेल रहे हैं, या और दुनिया भर की चीज़ें कर रहे हैं, उनसे जो पैसा कमा रहे हैं, तो वो गैर कानूनी से रूप से जो कमाया गया है उस आय को भी हम इस मेथड में नहीं जोड़ेंगे। तीसरा है जो लॉटरी या पूंजीगत, अचानक पूंजीगत लाभ हो जाता है, मतलब आपने इस साल की शुरुआत में ही, मतलब आपने 2 महीने पहले एक ज़मीन का टुकड़ा खरीदा और अचानक से आपने 1 लाख रुपए में खरीदा था और 10 लाख रुपए का बेच दिया आपने 2 महीने बाद ही, तो वो 9 लाख रुपए आपके शुद्ध कमाई हो गई, तो 9 लाख रुपए को भी इसमें नहीं जोड़ा जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से लॉटरी या पूंजीगत लाभ से भी प्राप्त आय को आय विधि में नहीं जोड़ते। तो ये हो गया हमारा आय विधि। तो दोस्तों अब हम <clears throat> तीसरे मेथड की ओर चलते हैं, व्यय विधि। ठीक है, तो इसे भी देख लेते हैं। इसका उपयोग हमारे यहाँ नहीं किया जाता है भारत में, अन्य देशों में करते हैं, लेकिन चूंकि ये अर्थव्यवस्था से संबंधित है, आपको इसके बारे में जानना ज़रूरी है। तो व्यय विधि क्या होती है राष्ट्रीय आय को मापने की? तो यह विधि इस सिद्धांत पर कार्य करती है कि सभी उत्पाद एवं सभी उत्पाद मतलब वस्तु एवं सेवा दोनों ही किसी ना किसी के द्वारा खरीदा जाएगा ही, अतः कुल उत्पाद का मूल्य लोगों के वस्तुएं खरीदने की कुल लागत के बराबर होगी, ऐसा यह मानकर चलता है। और गणना कैसे की जाती है? इस विधि के तहत एक लेखा वर्ष में समस्त प्रकार के व्ययों को शामिल कर लिया जाता है। व्यय विधि नाम ही है, जितने भी एक्सपेंसेस होंगे, एक्सपेंडिचर जितना भी है, उन सभी व्ययों को शामिल कर लिया जाता है जो एक लेखा वर्ष में खर्च किए जा रहे हैं, और सभी प्रकार के व्ययों की गणना करके भी हमें राष्ट्रीय आय की गणना करके हम राष्ट्रीय आय की गणना कर सकते हैं। ठीक है, गणना कर सकते हैं इस प्रकार। अब यहाँ पर देखेंगे, ये वो जो बोला हुआ है उसको हमने यहाँ पर लिखा है कि y मतलब जो इनकम है, आय, अगर y को हमने आय से दर्शाया है तो ये कितने के बराबर होगी? कुल आय कंजप्शन, ठीक है, C plus S, consumption और सेविंग्स। मतलब यदि मैंने कुछ पैसे कमाए तो उसका दो ही इस्तेमाल करूंगा, या तो मैं चीज़ें खरीदूंगा, उसका कंज्यूम करूंगा, उसकी चीज़ें लेकर के, या तो सेवा लेकर के उसे खर्च करूंगा, या फिर पैसे जो बचेंगे मेरे पास उसे मैं या तो बचाऊंगा ही, मतलब या तो बैंक में डाल दूंगा, या तो मैं गवर्नमेंट की कुछ बॉन्ड खरीद लूंगा, सिक्योरिटी खरीद लूंगा, ट्रेजरी बिल खरीद लूंगा, कुछ भी कर लूंगा। तो या तो वो बचत में रहेगा, बचत के दो तरीके हैं, या तो मैं सीधा बैंक में पड़ा रहेगा, और या तो फिर मैं उसे कुछ उसका अमाउंट इन्वेस्ट कर दूंगा, कुछ बिल ले लिया मैंने, सेविंग सर्टिफिकेट्स ले लिए, या फिर इस प्रकार से, या तो फिर कंज्यूम कर लूँगा। तो आय जो होगी वो कहाँ खर्च होगी? या तो कंजप्शन में उपभोग कर लूँगा, या तो सेविंग, या तो बचत में। बचत में या तो वो सेविंग में मेरे बैंक अकाउंट में चुपचाप पड़ा रहेगा, या तो मैं उसे कहीं पर इन्वेस्ट कर दूंगा, निवेश कर दूंगा। तो ये अब तो फिर यहाँ पर जो है खर्च जो है वो उसे हमने यहाँ पर जीडीपी में हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो जो आय होगी तो जीडीपी बराबर C plus I plus G plus X minus M। ठीक है, तो C plus I plus G plus X minus M, ये क्या होगा? C जो है वो निजी उपभोग को बताता है, वस्तुओं एवं सेवाओं की पहली खरीद पर जो हम खर्च करेंगे, है ना, उसी वित्तीय वर्ष में, एक वित्तीय वर्ष में निजी उपभोग का मतलब जितना भी लोगों द्वारा अपने उपभोग के लिए वस्तुओं एवं सेवाओं पर जो खर्च कर रहे हैं वो सी को प्रदर्शित कर रहा है यहाँ पर। उसके बाद आई क्या है, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। अब जो ये जो इन्वेस्टमेंट है, जो सेविंग्स है, तो सेविंग्स ही जो है वो सेविंग है या तो निवेश, एक ही मतलब है। तो जो बैंकों में पैसा रखा है या जिन्होंने शेयर्स में इन्वेस्ट कर दिया है या बॉन्ड्स ले लिए हैं, इस प्रकार के जितने भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट है वो सब आई उसे प्रदर्शित करता है। तो C plus I इतना जोड़ लिया हमने। उसके अलावा गवर्नमेंट द्वारा, ये तो हुआ निजी उपभोग के बारे में, इसने भी ये निजी के बारे में बता रहा है। उसके बाद आई है ये निवेश हो गया। उसके बाद जो जी है वो ऑल गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स, सैलरी, भत्ता, इसके उदाहरण है। मतलब गवर्नमेंट द्वारा जितने भी खर्च किए जाते हैं, योजनागत खर्च, गैर योजनागत खर्च, सैलरी में जो पैसे दिए जाते हैं, भत्ते में जो पैसे दिए जाते हैं, और भी जो तमाम खर्च किए जाते हैं, वो सभी खर्च जी उसे डिनोट कर रहा है। तो हमने निजी उपभोग पर खर्च, जो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट उसे भी जोड़ लिया, खर्च को जोड़ लिया, इन्वेस्टमेंट को जोड़ लिया, गवर्नमेंट द्वारा किए जाने वाले खर्च को जोड़ लिया, और साथ ही साथ प्लस नेट एक्सपोर्ट इंपोर्ट, मतलब यहाँ पर नेट एक्सपोर्ट बोल रहा है, ये क्या है, जितना हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब यहाँ तक तो आप लोग समझ गए, सिर्फ ये एक्स माइनस एम को समझिए, जितना देश के द्वारा हम लोग कुछ एक्सपोर्ट करेंगे, बाहर कुछ बेचेंगे, है ना, और बाहर से कुछ हम इंपोर्ट भी करते हैं, कुछ चीज़ें हम दूसरे देशों से खरीदते हैं, कुछ हम बेचते हैं। तो बेचने और खरीदने में जितना भी नेट बचेगा, मतलब मान लीजिए हमने 100 रुपये खरीदा, 100 रुपये खरीदा और बेचा, मतलब 50 रुपये का बेचा और 100 रुपये का खरीदा, तो टोटल कितना आ जाएगा, ये -50 आ जाएगा, -50। तो ये जितना भी आया यहाँ तक उसमें ये -50 कर देंगे। या फिर यदि हमने 100 रुपये का बेचा और 50 रुपये का खरीदा तो हमारे पास +50 बचेगा, तो +50 बचेगा तो इसमें जुड़ जाएगा, इस बाकी में 50 प्लस जोड़ दिया जाएगा। तो ये हम x minus M मतलब एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट के को वो बताता है, तो उसे हम नेट एक्सपोर्ट बोलते हैं, शुद्ध निर्यात। तो शुद्ध निर्यात पॉजिटिव निगेटिव दोनों हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो x minus M, तो ये फॉर्मूले के रूप में इसे यहाँ पर लिख दिया गया है। शब्दों में क्या है ये भी हमने लिख दिया है। इस प्रकार से अब हमने तीनों विधियों को पढ़ लिया, उत्पाद विधि, आय विधि और व्यय विधि। तो इस प्रकार से हमने अब ये वाला जो सेक्शन खत्म किया है। अब इस पर आगे जो अन्य प्रश्न हैं वो भी देखते हैं, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद, जुड़े रहिए सामर्थ्य के साथ।